हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब भी आप लोग यहाँ पे अपने फोन में एप ड्रावर को यहाँ पे ओपन कर रहे हैं इस तरीके से तो यहाँ पे आपके फोन में डारेकली जो कीबोड है वो यहाँ पे ओपन हो जाता है यहाँ प आप लोग यहां पर इसको जो है इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पर टीक करेंगे इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूं तो यहां पर मैं आपको दो तरीका बताऊंगा आपको setting को open करना है उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे दोस्तों आपको अपने phone में सबसे पहले तो यहाँ पे आपको home skin का option आएगा आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए उसके बाद यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से दिखाई देगा तो अब यहाँ पे आपको home skin वाले option पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपके phone पर यहाँ पे निचे की और open search after opening app drawer का option आता है तो आप यहाँ पे उसको बंद कर दीजिए जैसे ही आप लोग यहाँ पे उसको बंद करेंगे तो आपके phone पर यह problem यहाँ पे solve हो जाएगी ओके तो आप लोग यहाँ पे इसको बंद कर दीजिएगा आपके phone में on रहेगा तो यहाँ पे यह प्रॉब्लम आता है तो आप लोग उसको simply से बंद कर देना है तो अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे मेरे फोन पर अब आप देख सकते हैं बिल्कुल भी जो कीबोर्ड यहाँ पर आ रहा था वो यहाँ पर सोड नहीं कर रहा है और जो second तरीका है वो है यह है कि आपको यहाँ पर जो है यही पर ही आपको देख सकते है थ्री-लाइन का तो आप लोग यहाँ पर क लिक करेए और यहां पर आप लोगों को directly option आ जागा तो आप लोग याँ पर ईसको बंद कर दीजिये तो वाइस अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए